हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल gaur classes पर। gaur classes यानी मैथ्स भी एंड मस्ती भी। तो बच्चों आज की जो क्लास है उसके अंदर हम डिस्क्रिप्टिव स्टेट्स की जो सीरीज़ है उसको कंटिन्यू करते हैं और आज हम एक्सरसाइज करने वाले हैं इसमें 13.2। इस 13.2 में आपको मीन निकालना होगा, variance निकालना होगा, standard deviation निकालना होगा। ये सब हमने डिटेल में पिछले वीडियो में डिस्कस कर लिया था। अगर आपने वो वीडियो मिस कर दिया है तो उस वीडियो को देख लो, समझ लो कि variance क्या होता है, standard deviation क्या होता है, दोनों में फ़र्क क्या होता है, दोनों की इंपॉर्टेंस क्या होती है। ठीक है, तो ये सब आप समझ जाएंगे तो ये एक्सरसाइज आपके लिए काफ़ी आसान हो जाएगी। फार्मूलाज इसको आप जितने भी फार्मूलाज हैं वो आपको अच्छे से याद कर लेने हैं। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए जो पहले तीन क्वेश्चन है यहाँ पर, फर्स्ट है, सेकंड है और थर्ड है। इन तीनों क्वेश्चंस के अंदर आपको इंडिविजुअल सीरीज ही दी हुई है। तो यहाँ पर मैं जो क्वेश्चन नंबर थर्ड है वो आपके लिए कर रहा हूँ, बाकी फर्स्ट और सेकंड क्वेश्चन ये आपको खुद अटेम्प्ट कर लेना है ताकि आप एक इस क्वेश्चन को समझ जाएंगे। और पिछला वीडियो अगर आपने देखा होगा तो आप ये वाला क्वेश्चन भी वैसे खुद ही कर पाएंगे, पर फिर भी आ, और लेकिन कमेंट बॉक्स में ये मत कमेंट करना कि सर सारे क्वेश्चन कराया करो। तो भैया जो एक जैसे क्वेश्चंस हैं उनमें से मैं एक क्वेश्चन करा रहा हूँ, बाकी के क्वेश्चन आप खुद करें, खुद सेल्फ प्रैक्टिस करें ताकि आपका कुछ कॉन्फिडेंस बिल्डअप हो सके। ठीक है, सारे क्वेश्चन मैं करा दूंगा तो फिर आप क्या करेंगे। ठीक है, जो जो डिफरेंट क्वेश्चन हैं वो मैं डेफिनेटली आपको करा ही रहा हूँ, लेकिन सारे क्वेश्चन मैं कराऊँ इसकी उम्मीद मत रखो। ठीक है, क्योंकि यहाँ पर सारी कैलकुलेशंस ही हैं, आपको फार्मूलाज अच्छे से पता है तो आप कैलकुलेशन ही आपको करनी है और कुछ आपको इसमें करना ही नहीं है। तो इसलिए हम यहाँ पर ये वाला क्वेश्चन नंबर थर्ड ले रहे हैं। तो सबसे पहले इसमें से मीन निकालते हैं। अब मीन के लिए आपको क्या करना होता है, जो भी डाटा दिया हुआ है उसका आपको सम करना है और उसको नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन से डिवाइड करना है। तो आपके पास देखिए कि यहाँ पर है 45, 70, 62, 60, 50, 48, 67, 34, 65 एंड 58 और नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस हैं 10। तो आपको 10 से डिवाइड करना है। इनको पहले ऐड कर लेते हैं। तो ऐड करते हैं इनको, तो ग्रुपिंग तो यहाँ पर करने का कुछ फ़ायदा मुझे लग नहीं रहा, तो सीधा ऐड ही कर देते हैं। 5 और 2 7, 7 और ये 50 है ना, 7 8 15, 15 7 22, 22 और 4 26, 26 और 5 31, 31 और 8 39, बचे 3। ठीक है, 3 4 7, 7 14 6 20, 20 6 26, 26 और 5 31, 4 35, 35 6 41 और 3 44, 6 50 और 5 55। तो ये आ गया 559 डिवाइडेड बाय 10, तो मीन आ गया 55.9। तो ये तो बना आपका मीन। ठीक है, अब निकालना है आपको variance. अब variance के लिए जो दो फार्मूले थे, तो यहाँ पर डेविएशन वाला फार्मूला यूज़ मत करना क्योंकि आपके पास जो मीन है पॉइंट में है 55.9। तो variance के लिए हमने एक फार्मूला करा था ये सिग्मा X I minus mean का स्क्वायर डिवाइडेड बाय एन। इसको मत यूज़ करना क्योंकि जब आप डेविएशन करोगे तो वैल्यू यहाँ पॉइंट में, अगर यहाँ वैल्यू पॉइंट में ना हो तो आप ये डेविएशन वाला फार्मूला यूज़ कर लो। ठीक है, ये पिछले वीडियो में मैंने दोनों तरीके से आपको समझाया हुआ है। तो हम यहाँ पर दूसरा फार्मूला यूज़ करेंगे। दूसरा फार्मूला था इसका सिग्मा एक्स आई का square divided by N minus mean का स्क्वायर। अब हालांकि यहाँ पे एक्स आई भी काफ़ी बड़ी बड़ी दे रखी है, ठीक है, लेकिन और कोई तरीका तो हमारे पास है नहीं। हाँ, डेविएशन का तरीका हाँ अगर हम यूज़ करें, एक और फार्मूला इसका होता है कि हम यहाँ पर डी आई निकाल लें, क्योंकि अगर हम यहाँ पर एक्स आई का स्क्वायर भी करेंगे तो वो भी काफ़ी बड़ा आ रहा है, तो उससे भी वैल्यू आपकी कैलकुलेशन ज़्यादा लंबी हो जाएगी। तो हम यहाँ पर दूसरा तीसरा तरीका यूज़ करते हैं जिसमें आपके पास यहाँ पर होगा डी आई। डी आई मतलब डेविएशन। ये कैसे निकालेंगे, एक्स आई माइनस ए। जो यहाँ पर मीन तो एक्चुअल मीन तो हमारे हमना हमारा निकल गया है, ठीक है, एक मीन हम यहाँ पर एज्यूम कर लेते हैं, तो एज्यूम मीन जो होगा उसकी जो वैल्यू होगी वो डेसिमल्स में नहीं होगी। फिर उसके हिसाब से अगर हम निकालेंगे तो आपके फार्मूले में यहाँ पर क्या आ जाएगा, variance का जो फार्मूला है क्या आ जाएगा, sigma D I square by N minus sigma D I divided by N का होल स्क्वायर। ठीक है, ये फार्मूला लग जाएगा और इस फार्मूले की हेल्प से आपका जो variance है वो निकल जाएगा। तो अब ये तीन फार्मूले आपके पास हैं, तो आप डिसाइड कर सकते हो भी कौन सा फार्मूला आपको लगाना चाहिए। ये वाला लगाना चाहिए, ये भी variance का फार्मूला है, ये भी variance का फार्मूला है और ये भी variance का फार्मूला है। ठीक है, ये वाला क्यों नहीं लगा रहे, क्योंकि जब आप इस मीन से डेविएशन निकालोगे तो वैल्यू डेसिमल में है तो बड़ी वैल्यू आएंगी, फ़ायदा नहीं है। यहाँ पर क्यों नहीं लगा रहे, क्योंकि एक्स आई काफ़ी बड़ी बड़ी है, इसका भी स्क्वायर करोगे तो भी वैल्यू बड़ी आएगी, तो इसलिए हम ये वाला मेथड यूज़ कर रहे हैं। तो हम यहाँ पर एक मीन ना एज्यूम कर लेते हैं। ठीक है, अब मीन हम एज्यूम कर लेते हैं, जो आपको डाटा दिया हुआ है उसके हिसाब से देखो आपको मिनिमम वैल्यू 34 है, मैक्सिमम वैल्यू आपके पास 70 है, 70 है। तो इन वैल्यूज़ में से कोई लगभग बीच की वैल्यू ले लेते हैं। वैसे तो आप कोई भी वैल्यू ले सभी से निकल जाएगा, लेकिन बीच की वैल्यू से क्या है कि आपकी कैलकुलेशन थोड़ा सा आसान हो जाएगी। तो हम यहाँ पर 50 को ले लेते हैं, ये हमारा ए है। ठीक है, अब डी आई की वैल्यू निकालो। डी आई आ गया forty five minus fifty minus five आ जाएगा। उसके बाद फिर सेवेंटी में से माइनस फिफ्टी करेंगे ट्वेंटी, फिर यहाँ पर ट्वेल्व, फिर टेन, फिर ज़ीरो, माइनस टू, सेवनटीन और माइनस सिक्सटीन, फिफ्टीन और एट। ये डी आई आ गया। अब फार्मूले में आपको चाहिए एक तो सिग्मा डी आई चाहिए और डी आई स्क्वायर का भी सम चाहिए। तो आपके पास डी आई तो आ गया, इसका सम कर लो सिग्मा डी आई।
यानी minus five plus twenty plus twelve plus ten minus two seventeen minus sixteen fifteen और एट। अब जो जो टर्म देखो कैंसिल हो जाए उनको कैंसिल कर लो। तो सिक्सटीन आपके पास ये है, सिक्सटीन और minus two eighteen, sixteen two eighteen और टेन और एट एटीन, ये ख़त्म हो गए। और आपके पास अब बचा और तो कुछ कटेगा नहीं, फिफ्टीन में से ये फाइव माइनस कर दो, टेन आ गया, ठीक है। टेन ये हो गया, ट्वेंटी ये हो गया, थर्टी, थर्टी और ट्वेंटी फिफ्टी, फिफ्टी नाइन, तो इसका सम आ गया आपके पास फिफ्टी नाइन। अब उसके बाद आप ले लो sigma D I square, D I का स्क्वायर करो, उनका सम करते चलो, पाँच चार नौ, चार तेरह, तेरह और नौ बाईस, बाईस और छः अट्ठाईस, अट्ठाईस पाँच तैंतीस, तैंतीस और चार सैंतीस, बचे तीन, तीन और दो पाँच, पाँच चार नौ, नौ और दो ग्यारह, नौ और आठ सत्रह, सत्रह पाँच बाईस, बाईस और आठ तीस, बचे तीन, तीन चार सात आठ नौ, नौ और दो ग्यारह, ग्यारह और दो तेरह, तेरह और दो पंद्रह, ये इसका टोटल आ गया। तो variance का फार्मूला यूज़ करेंगे वो लास्ट वाला, sigma D I square one five zero seven divided by ten, और सिग्मा डी आई कितना आया था आपके पास फिफ्टी नाइन अपॉन में टेन, फिर इसका स्क्वायर माइनस माइनस फिफ्टी नाइन का स्क्वायर करेंगे तो फिफ्टी नाइन का स्क्वायर होता है three nine three four eight one divided by hundred हो गया, तो आ जाएगा one five zero point seven minus thirty four point eight one. अब इसको अगर आप सिंप्लीफाई करेंगे तो variance आ जाएगा ten minus one nine, sixteen minus eight eight, nine minus four five और फोर माइनस थ्री वन, तो variance आ जाएगा one one five point eight nine. फिर standard deviation भी पूछा है तो standard deviation निकालेंगे इसका स्क्वायर रूट करके one one five point eight nine, और इसका स्क्वायर रूट बनता है, इसका स्क्वायर रूट बनता है आपका टेन पॉइंट सेवन सेवन। ठीक है, तो इंडिविजुअल सीरीज के जो क्वेश्चन है आप तीनों फार्मूले में से जो फिर आपको सुटेबल लगे आप वो वाला फार्मूला यूज़ कर सकते हो। अगर मीन आपका पूरा पूरा निकल रहा है तो फिर और ऑब्जर्वेशन ज़्यादा बड़ी बड़ी नहीं है तो आप ये वाला फार्मूला यूज़ कर लो। ठीक है, और ऑब्जर्वेशन पहले ही आपको छोटी छोटी दे रखी है तो फिर आप डायरेक्टली ये वाला यूज़ कर लो। और अगर जैसे ऐसा कुछ आ गया तो उस केस में आप ये वाला फार्मूला यूज़ करो। तो तीनों में से कोई भी फार्मूला यूज़ करो, लेकिन सही यूज़ करोगे तो आंसर आपका ठीक आ जाएगा।
अब यहाँ पर आपके पास एक डिस्क्रीट डाटा है, इसमें मीन और standard deviation दोनों निकालने हैं। तो यहाँ पर ऑब्जर्वेशन देखो बहुत बड़ी बड़ी नहीं है, तो आप इसमें सिंपल फार्मूला यूज़ कर सकते हो। एफ आई एक्स आई निकालो मीन निकालने के लिए पहले, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, टेन फोर ज़ा फोर्टी, फोर्टीन सेवन ज़ा नाइन्टी एट, बारह अट्ठे छियानवे, बारह और नौ इक्कीस, आठ चौक बत्तीस, आठ दूनी सोलह और तीन उन्नीस, और अट्ठाईस को चार से करेंगे एक सौ बारह, यहाँ पर आ गया नब्बे। इसका टोटल करो, आठ और दो दस, दस और दस बीस, बचे दो, दो और एक तीन, चार सात और नौ सोलह, सत्रह, सत्रह और दस सत्ताईस, सत्ताईस और नौ छत्तीस, बचे तीन, तीन और चार सात। इसका टोटल करेंगे, बारह और आठ बीस ही हो गया, बीस और सत्ताईस, सत्ताईस और चौंतीस, चौंतीस और छः चालीस। तो इसका मीन आ गया आपके पास seven six zero divided by four zero, ये आ गया नाइनटीन। अब इसमें variance निकालना है आपको, तो आप डेविएशन, अब क्योंकि मीन आपका पूरा पूरा आ गया तो सिंपल आप एक्स आई माइनस मीन निकाल लो। ठीक है, X I minus X I ये आपके पास है, सिक्स माइनस नाइनटीन करोगे तो आ जाएगा minus thirteen, minus nine, minus five, minus one, आ जाएगा फाइव, नाइन और इलेवन। अब यहाँ पर निकालो आप एक्स आई माइनस मीन का स्क्वायर, तो आ जाएगा one six nine, nine nine eighty one, twenty five, one, twenty five, eighty one, one two one. इसका टोटल करने की ज़रूरत नहीं है, इसको मल्टीप्लाई करो एफ आई से। ठीक है, एफ आई से मल्टीप्लाई करेंगे, टू से इसको करा हमने, टू नाइन जा एटीन, टू सिक्स जा ट्वेल्व और वन थर्टीन, टू वन जा टू और वन थ्री। फोर से इसको करेंगे, चार, चार अट्ठे बत्तीस, पच्चीस सत्ते एक सौ पचहत्तर, बारह, दो सौ, चार अट्ठे बत्तीस, तीन छः तीन। इसका टोटल करेंगे, आठ चार बारह, बारह पाँच सत्रह और दो उन्नीस, उन्नीस और सात छब्बीस, बचे दो, दो और तीन पाँच, दो सात, सात चौदह, पंद्रह, पंद्रह और आठ तेईस, बचे दो, दो तीन पाँच, तीन आठ और एक नौ, नौ और दो ग्यारह, ग्यारह और छः सत्रह, तो वन सेवन थ्री सिक्स। तो ये आ गया आपके पास variance निकालने के लिए formula sigma F I into X I minus mean का square divided by sigma F I. तो वन सेवन थ्री सिक्स को आप डिवाइड कर दो फोर्टी से, तो चार से काटते हैं इसको, टेन पे कटेगा, चार चौक सोलह, चार तीन बारह, चार चौक सोलह, तो आ जाएगा फोर्टी थ्री पॉइंट फोर। तो ये बना हमारे पास इसका variance.
नाइनटीन आ गया। और क्या पूछा है इसमें, अच्छा standard deviation पूछा है, तो standard deviation निकालेंगे, variance का कर देंगे स्क्वायर रूट, तो 43.4 का स्क्वायर रूट करेंगे तो आ जाएगा सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स, ऊपर से ही उतारा, डबल किया तो तीन चार पाँच, पाँच पे चला जाएगा, छः दूनी बारह, छः पर देखते हैं एक बार, छः छः छत्तीस, छः दूनी बारह, तीन पंद्रह, छः और एक, छः और एक सात। तो ज़्यादा ये क्लोज नहीं है, राउंड ऑफ करके वैल्यू निकालोगे तो सिक्स पॉइंट सिक्स आ जाएगी, ठीक है। राउंड ऑफ करके अगर तो दो डेसिमल में निकाल निकाल रहे हो तो वैल्यू आ रही है इसकी, और वो वहाँ पर तो आ रही है सिक्स पॉइंट फाइव नाइन, ठीक है। सिक्स पॉइंट फाइव नाइन या सिक्स पॉइंट सिक्स दोनों ठीक है, अप्रोक्सीमेट वैल्यू है दोनों। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन भी आई थिंक इसी तरह का ही क्वेश्चन है। तो डाटा यहाँ पर यही है, तो यहाँ पर शॉर्टकट मेथड यूज़ करने को बोल रहा है, यानी जो डीआई वाला मेथड है वो आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो आपके बाद पहले एक्स आई निकाल लेंगे, मीन मीन निकालना है, मीन निकालना है, variance निकालना है, standard deviation निकालना है, तीनों चीज़ निकालनी है। तो आप तीनों में से कोई भी मेथड इसमें यूज़ कर सकते हो। वैसे इसने शॉर्टकट मेथड बोला हुआ है तो शॉर्टकट मेथड ही यूज़ करो, जो लास्ट वाला मेथड है स्टेप डेविएशन मेथड। उसमें क्या होता है, अब यहाँ पर देखो गैप भी आपके पास सारा इक्वल इक्वल गैप है, sixty, sixty one, sixty two, sixty three, sixty four, sixty five, sixty seven, sixty eight, sixty. तो इसमें जो टी आई वाला मेथड है स्टेप डेविएशन, वो वाला यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। और उसके लिए आपके पास क्या चाहिए, यहाँ पर एक्स आई तो दे रखा है, एफ आई दे रखा है, आपको निकालना है टी आई। तो एक यहाँ से जो मीन है उसमें से एक वैल्यू को आप एज्यूम कर लो जो इसके सेंटर में आ रही है, ये हमने मीन एज्यूम कर लिया। तो इसके सामने टी आई की वैल्यू निकालेंगे तो 64 में से 64 माइनस करोगे जीरो आ जाएगा, 63 में से माइनस करोगे minus one, minus two, minus three, minus four, यहाँ plus one, plus two, plus three, plus four, ठीक है। टी आई का फार्मूला यही होता है ना, X I minus A divided by H. तो एच तो यहाँ पर वन है, तो वन से डिवाइड करोगे तो कुछ फ़र्क तो पड़ेगा नहीं, तो एक्स आई माइनस ए कर, करते जाओगे तो आपके पास ये वैल्यू आ जाएगी। अब आपको इसके बाद चाहिएगा इसमें F I T I, two four ज़ा एट, थ्री वन ज़ा थ्री, ट्वेल्व टू ज़ा twenty four, minus twenty nine, zero, twelve, twenty, twelve और ट्वेंटी। अब इसका सॉल्यूशन करो, देखो ट्वेंटी फोर ये और ट्वेंटी नाइन ये, तो ये आ गया आपके पास फिफ्टी थ्री, फिफ्टी थ्री और थ्री फिफ्टी सिक्स, फिफ्टी सिक्स में एट ऐड करोगे तो आ जाएगा आपके पास फिफ्टी सिक्स में एट ऐड करेंगे तो आ जाएगा सिक्सटी फोर। यहाँ पर आपके पास आ रहा है ये बीस बीस चालीस, चालीस और बीस साठ और फोर, ये भी सिक्सटी फोर ही आ रहा है। तो टोटल आ गया इसका ज़ीरो। तो जो इसका मीन आएगा, मीन का फार्मूला होता है सिग्मा ए प्लस में F I T I divided by sigma F I into में एच। तो ए आपने लिया था सिक्सटी फोर और एफ आई टी आई की वैल्यू आ गई जीरो, तो बाकी सब तो जीरो ही आना है, तो मीन तो इसका सिक्सटी फोर ही आएगा। अब variance के लिए आपको चाहिएगा F I T I square चाहिएगा, तो टी आई स्क्वायर निकालो एक, तो टी आई आपके पास ये आया था, इसका स्क्वायर निकालो। अब यहाँ पर चाहिएगा आपको F I T I square. अब यहाँ पर टी आई स्क्वायर को आप एफ आई से मल्टीप्लाई करो, सिक्सटीन टू ज़ा थर्टी टू, नाइन वन ज़ा नाइन, ट्वेल्व फोर ज़ा forty eight, twenty nine, zero, twelve, forty, nine four ज़ा थर्टी सिक्स, सिक्सटीन फाइव ज़ा एटी। अब इसका करेंगे टोटल, तो इसका टोटल बन रहा है आपका टू एटी सिक्स। अब variance का फार्मूला लगाओ, H square sigma F I T I square divided by sigma F I minus sigma F I T I upon sigma F I का होल स्क्वायर। तो एच तो यहाँ पर वन है, ये आपके पास टू एट्टी सिक्स आया, sigma F I hundred minus ये जीरो है, जो जीरो अपॉन समथिंग जीरो ही होना है, तो इससे इसको डिवाइड करोगे आंसर आ जाएगा टू पॉइंट एट सिक्स। तो ये तो आ गया variance. अब इसका standard deviation निकालेंगे तो इसका कर देना स्क्वायर रूट टू पॉइंट एट सिक्स का, तो ये आ जाएगा आपके पास ऑलमोस्ट वन पॉइंट सेवन के आसपास आएगा। वैसे वन पॉइंट सिक्स नाइन वैल्यू है, अगर आप वन पॉइंट सेवन भी लिख देते हो तो ठीक है, क्योंकि दोनों अप्रोक्सीमेट वैल्यू ही है। उसके बाद फिर हम चलते हैं ग्रुप डाटा पे। ग्रुप डाटा में आपके पास ये वाला भी है, दो तीन क्वेश्चन ग्रुप डाटा के हैं, एक ये भी है और एक ये भी है, ठीक है। तो ये वाला क्वेश्चन हम कर लेते हैं। अब ग्रुप डाटा में आप सिंपल तरीका भी यूज़ कर सकते हो या फिर स्टेप डेविएशन भी यूज़ कर सकते हो। स्टेप डेविएशन अभी हमने किया ही है, पिछले क्वेश्चन में स्टेप डेविएशन हमने किया ही है, तो इसलिए हम ये वाला क्वेश्चन कर लेते हैं। इसमें भी स्टेप डेविएशन ही लिखा हुआ है इसने, तो ये सिंपल कर लेते हैं। सिंपल आपको कैसे करना है, ठीक है। अब इसके अंदर आपको सबसे पहले एक्स आई निकालनी है। एक्स आई आ जाएगा आपके पास यहाँ पर फाइव, अपर और लोअर दोनों को प्लस करके दो से डिवाइड करना है, फिर fifteen, twenty five, thirty five and forty five. अब एफ आई एक्स आई निकालेंगे तो five five twenty five, fifteen eight ज़ा वन ट्वेंटी, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस बचे बारह, पच्चीस और बारह सैंतीस, पैंतीस को इससे करेंगे, सोलह पंजे अस्सी, सोलह तीन अड़तालीस और आठ छप्पन, छः पंजे तीस, छः चौक चौबीस और तीन सत्ताईस। इसका टोटल कर लो, ज़ीरो, दो और दो चार, चार सात ग्यारह, ग्यारह छः सत्रह, सत्रह सात चौबीस और एक पच्चीस, बचे दो, दो और एक तीन, तीन छः, छः पाँच ग्यारह, ग्यारह और दो तेरह। तो मीन पहले निकालते हैं, वन थ्री फाइव ज़ीरो अपॉन में एफ आई का टोटल पंद्रह सोलह इकतीस, छः सैंतीस, सैंतीस पाँच बयालीस और आठ पचास, पाँच दूनी दस, पाँच सत्ते पैंतीस। तो मीन तो आ गया इसका ट्वेंटी सेवन। ठीक है, अब variance निकालना है, उसके लिए अब आपको चाहिएगा यहाँ पर एक्स आई माइनस मीन का स्क्वायर। पहले एक्स आई माइनस मीन निकालो, तो एक्स आई हमारे पास ये आ गई, इसमें से इसको माइनस करोगे तो देखो पच्चीस में से सत्ताईस पहले माइनस कर लो, माइनस दो आ गया, और ऊपर दस दस कम हो रहा है तो दस दस कम करते जाओ, तो माइनस बारह और माइनस बाईस, इधर दस दस प्लस करते जाओ तो यहाँ आठ आएगा, आठ और दस अट्ठारह, और उसके बाद हो गया आपके पास इसका स्क्वायर कर लो, एक्स आई माइनस मीन का स्क्वायर, तो बाईस का स्क्वायर आ जाएगा फोर एट फोर, इसका वन फोर फोर, इसका फोर, इसका सिक्सटी फोर, इसका थ्री टू फोर। इसको मल्टीप्लाई कर दो आप एफ आई से, तो इसको एफ आई से मल्टीप्लाई करेंगे, पाँच से करेंगे, पाँच चौक बीस, पाँच अट्ठे चालीस और दो बयालीस, बचे चार, पाँच चौक बीस और चार चौबीस। इसको करेंगे आठ से, आठ चौक बत्तीस, तीन पैंतीस, आठ और तीन ग्यारह, पंद्रह चौक साठ, सोलह चौक चौंसठ, सोलह छः छियानवे और छः एक सौ दो। इसको करेंगे तीन छः चौक चौबीस, छः दूनी बारह और दो चौदह, छः तीन अठारह और एक उन्नीस। इसका टोटल करो, चार चार आठ और दो दस, तीन पाँच आठ से चौदह, चौदह और छः बीस, बचे दो, दो चार छः और एक सात, सात और नौ सोलह, बचा एक, तीन चार, चार और दो छः। तो variance बना आपका summation of F I X I minus mean का square divided by summation of F I, six six zero zero divided by, इसको काटोगे आप पाँच से तो तेरह पंजे पैंसठ और पाँच दूनी दस, तो यह है आपके पास वन थर्टी टू। ये तो बन गया variance. अब standard deviation निकालेंगे इसका, तो इसका स्क्वायर रूट करना है, तो इसका स्क्वायर रूट बन रहा है इलेवन पॉइंट फोर नाइन। तो ये हो गया आपका ग्रुप्ड डाटा। ठीक है, उसके बाद के जो दो क्वेश्चन है वो स्टेप डेविएशन मेथड के, जो हमने पिछले क्वेश्चन में किया था, तो उसी तरीके से आपको उनको करना है। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
क्वेश्चन नंबर 9 पर। अब 9 में जो डाटा आपको दे रखा है, इस डाटा को आपको कह रहा है कि आपको करना क्या है, using class intervals 155 to 160, 160 to 165, draw up a grouped frequency distribution and use this to estimate the arithmetic mean and the standard deviation. तो यहाँ से आपको दो चीज़ें निकालनी है, मीन निकालना है और standard deviation निकालना है, लेकिन पहले डाटा को आपको ग्रुप करना है। ठीक है, जब डाटा को आप ग्रुप करोगे तो इसमें उसने क्लास इंटरवल आपको दे रखा है 155 से 160, जैसे 5-5 का गैप लेके चलना है। आप बस ये देख लो कि 155 से कोई छोटी वैल्यू तो नहीं है। तो यहाँ जो भी ऑब्जर्वेशन दे रखी है उसमें कोई भी ऐसी नहीं दिख रही है जो 155 से छोटी हो, तो फिर आप 155 से ही स्टार्ट कर दो। पाँच पाँच का गैप लेके एक क्लास इंटरवल को पूरा करो। ठीक है, अब इसमें देखो जो फ्रीक्वेंसीज है 155 से लेकर 160 तक के बीच में, इसमें आप 150 को तो इंक्लूड करोगे 155 को, लेकिन 160 को इसमें नहीं करना। ठीक है, क्योंकि ये इंक्लूसिव क्लास इंटरवल है। तो इसमें देखो 150, एक तो ये हो गया, एक ये नहीं लेना इसमें, एक ही हो गया, और उसके बाद फिर और है कि नहीं है, बस एक ही दे रखा है, तो इसकी फ्रीक्वेंसी होगी 1। 160 से 165 इसकी फ्रीक्वेंसी करते हैं तो 160 से 65 मतलब एक ही हो गया, 1 2 3 4 5 6 6 6 6 6 6 हो गए। अब 165 से 170 तक के बीच में, यानी एक ही हो गया, 1 और 2 3 4 5 6। फिर 170 से 175, इसमें 1 2 3 4 5 और एक ही आ गया 6। ठीक है, 175 से 180, तो 1 और 1 1 1 2 3 4 5 6, ये भी 6 हो गया। अब 180 से स्टार्ट करेंगे तो यहाँ वाले तो देखो सारे हमारे हो गए हैं, ये सारे हो गए यहाँ तक। 180 से स्टार्ट करना है तो एक ही आएगा, 1 2 3, 3 ही आ गए।
ठीक है, बाकी एक ये बच गया, एक ये बच गया दो, ठीक है, दो ही आ गया। अब इसका टोटल एक बार चेक कर लो कि आपके पास थर्टी आ रहा है नहीं आ रहा। तो छः जब चौबीस तो ये हो गए, चौबीस तीन सत्ताईस और तीन तीस, यानी फ्रीक्वेंसी का टोटल हमारा ठीक आ गया। अब यहाँ पर आप निकाल लो, अब एक्स आई निकालो पहले तो काम तो एक्स आई निकालने का ही है। अब एक्स आई इसकी निकालेंगे 155 से 160 के बीच में, तो इसकी आएगी 157.5। अब पाँच पाँच का गैप करते जाओ। अब यहाँ पर जो एक्स आई आ रही है ये आपकी काफ़ी बड़ी बड़ी आ रही है, तो इसमें अगर आप डायरेक्ट मेथड लगाते हो एफ आई एक्स आई वाला तो उसमें कोई फ़ायदा नहीं होगा, कैलकुलेशन बहुत लंबी बन जाएगी। तो इसमें हम शॉर्टकट तरीका यूज़ करेंगे, यानी यहाँ पर आप निकाल लो पहले तो एक्स आई में से आप ए ले लो, तो ए हमने ले लिया, इसमें सेंटर वाली वैल्यू हमें दिख रही है 172.5। बाकी इसमें आप कोई भी वैल्यू ले लो, जरूरी नहीं कि सेवन सेंटर वाली ही लेनी होती है, आप किसी भी वैल्यू से निकालो आंसर निकल जाएगा। सेंटर वाली से फ़ायदा रहता है कि कैलकुलेशन आपकी आसान हो जाती है। ठीक है, अब टी आई निकालेंगे तो टी आई होता है X I minus A upon में एच। तो अगर यहाँ पर गैप बराबर बराबर है तो आपको कैलकुलेट करने की ज़रूरत नहीं टी आई में कभी भी। जो 172 आपने लिया है उसके सामने जीरो आएगा, ऊपर माइनस वाली टर्म आती जाएंगी, नीचे प्लस वाली आएंगी। ठीक है, जब भी यूनिफॉर्म विड्थ होगी तो हमेशा यही आएगा। अब उसके बाद आपको चाहिएगा टी आई का स्क्वायर, तो यह nine four one zero one four nine. फिर चाहिएगा आपको एफ आई टी आई, तो एफ आई को टी आई से मल्टीप्लाई करोगे minus three minus twelve minus six zero six six और थ्री टू जा सिक्स। और F I T I square चाहिएगा तो टी आई स्क्वायर को करोगे एफ आई से मल्टीप्लाई नाइन फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर सिक्स जीरो, फिर वन को सिक्स से करेंगे सिक्स फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व और नाइन टू ज़ा एटीन। इसका टोटल कर लो, अठारह बारह तीस, तीस और छः छत्तीस, छत्तीस और छः बयालीस, बयालीस और नौ पहले ले लेते हैं, बयालीस और नौ हो गए इक्यावन, इक्यावन और चार पचपन और बीस पिचहत्तर। इसका टोटल करते हैं तो ये हो गया छः तीन अठारह, बारह और छः अठारह माइनस तीन आ गया। ठीक है, बाकी तो टोटल हमें चाहिए नहीं। तो पहले मीन निकाल लेते हैं। मीन हो गया आपके पास ए प्लस में sigma F I T I upon में सिग्मा एफ आई इंटू में एच। तो ए की जगह आपके पास वैल्यू आ गई कितनी, one seventy two point five. Sigma F I T I है माइनस थ्री, एफ आई है थर्टी, एच है फाइव।
तो आ जाएगा 172.5 में से माइनस कर दोगे 0.5, यानी आंसर आ जाएगा 172। तो मीन तो आ गया हमारे पास नाइन्थ का 172। अब variance निकालेंगे, तो variance के लिए फार्मूला आ गया H square sigma F I T I square sigma F I minus sigma F I T I upon में सिग्मा एफ आई और फिर इसका होल स्क्वायर। तो ये variance का फार्मूला है। Variance इसने पूछा नहीं है, सीधा standard deviation पूछा है। तो हम सीधा standard deviation अगर लगाएंगे तो हम यहाँ पर फार्मूले में बस क्या चेंज कर दें, एच स्क्वायर की जगह एच कर देंगे और ये सारी टर्म आपकी रूट के अंदर आ जाएगी। तो एच आपको दे रखा है 5, F I T I square आ गया 75, ये है आपके पास 30 माइनस ये है माइनस थ्री अपॉन में 30 इसका स्क्वायर। तो यहाँ पर देखो 5 से काट दोगे ये 6 पे कट जाएगा, पंद्रह पंजे पचहत्तर, तीन दूनी छः, तीन पंजे पंद्रह, यानी फाइव अपॉन टू आएगा इधर से, इधर से आ जाएगा वन अपॉन में हंड्रेड। इसको एलसीएम लेते हैं, हंड्रेड एलसीएम, पचास दो सौ पचास माइनस एक, तो ऊपर तो आएगा टू फोर नाइन, नीचे हंड्रेड का स्क्वायर रूट हो जाएगा टेन, इससे इसको डिवाइड कर देंगे। टू फोर्टी नाइन का स्क्वायर रूट निकाल कर उस वैल्यू को टू से डिवाइड करना है, तो टू फोर्टी नाइन का स्क्वायर रूट पंद्रह दूनी तीस, आठ सात से करो, सात सात उनचास, सात तीन इक्कीस, इसका डबल। अब ये चला जाएगा आठ, लगभग आठ पे चला जाएगा, आठ आठ चौंसठ, छः छः, आठ सौ बत्तीस और छः अड़तीस, आठ एक आठ, आठ तीन ग्यारह, आठ तीन चौबीस और एक पच्चीस। तो इससे थोड़ा सा ज़्यादा हो रहा है, थोड़ा ज़्यादा आ रहा है तो कोई बात नहीं, राउंड ऑफ करके वैल्यू आपकी आ जाएगी। तो आ जाएगा fifteen point seven eight divided by two, तो दो दो सत्ते चौदह, दो अट्ठे सोलह, दो ने अठारह, सेवन पॉइंट एट नाइन, ये बन जाएगा आपका इसका standard deviation.
अब उसके बाद जो क्वेश्चन है इसमें ये है वर्ड प्रॉब्लम्स। ठीक है, वर्ड प्रॉब्लम्स भी ये कुछ कुछ सिमिलर टाइप की दे रखी हैं। ठीक है, जैसे अगर आप क्वेश्चन पे जाओगे तो क्वेश्चन नंबर टेन, इलेवन, ये दोनों एक ही टाइप के हैं। तो पहले देखिए क्वेश्चन नंबर टेन पे चलते हैं। इसमें कहता है कि the mean of five observations, five observations मतलब एन तो है फाइव और मीन है आपके पास six. The standard deviation is two, standard deviation दे रखा है आपको two. If the three observation are five seven nine, find the other two observation. तीन ऑब्जर्वेशंस दे रखी है, बाकी की दो ऑब्जर्वेशंस आपको निकालनी है। तो हमने मान लिया कि जो ऑब्जर्वेशंस हैं, let observations are five seven nine X and Y. तो एक्स वाई हमने दो ऑब्जर्वेशन ले ली। तो सबसे पहले आपको मीन जो दे रखा है इसका यूज़ करो। जो मीन आपको जब दिया होता है, फार्मूला हमारे पास मीन का क्या रहता है, mean equals to summation of X I divided by N. तो एक्स आई अगर आपको निकालना है यानी टोटल निकालना है तो एन को इसके मीन से मल्टीप्लाई कर दो। अब टोटल करेंगे सारी ऑब्जर्वेशन का, तो नौ सात सोलह, सोलह और पाँच इक्कीस, तो ट्वेंटी वन प्लस में एक्स प्लस वाई, एन की जगह आपको दे रखा है फाइव, मीन की जगह दे रखा है सिक्स, तो ट्वेंटी वन को उधर ले जाओ तो एक्स प्लस वाई की वैल्यू आपके पास आएगी नाइन। ये बन गई एक इक्वेशन। अब डिस्क्रीट डाटा में वो इंडिविजुअल सीरीज में जो variance है उसका फार्मूला यूज़ करो। standard deviation आपको टू दे रखा है तो variance इसका फोर हो जाएगा। अब variance में फार्मूला आप यूज़ करोगे कौन सा, sigma X I square divided by N minus mean का होल स्क्वायर। ठीक है, मीन लिख सकते हो या sigma X I by N लिख सकते हो। तो अब यहाँ पर जो variance है आपके पास वो फोर है और एक्स आई का स्क्वायर का फिर सम करना है, तो एक्स आई आपके पास ये सारी है, इन सब का स्क्वायर करके सम करो तो फाइव का स्क्वायर हो जाएगा ट्वेंटी फाइव, सेवन का फोर्टी नाइन, नाइन का एटी वन, एक्स का एक्स ही रहेगा, इसका वाई आ गया, डिवाइडेड बाय एन, एन मतलब आ गया फाइव, माइनस मीन कितना था आपका, मीन दे रखा है इसने सिक्स, इसको इधर ले आओ तो फोर ये हो गया प्लस में थर्टी सिक्स, इनको ऐड करो, पाँच और नौ चौदह, चौदह और एक पंद्रह, बचा एक, आठ और एक नौ, नौ और चार तेरह, तेरह और दो पंद्रह, plus X square plus Y square divided by five. तो फोर प्लस थर्टी सिक्स करेंगे फोर्टी आ जाएगा, फोर्टी को इस फाइव से मल्टीप्लाई कर लेते हैं अब यहाँ पर जो x और y है इसमें से किसी एक को आपको चेंज कर लेना है, तो वो यहाँ से वैल्यू निकालो। तो y की जगह मैं लिख देता हूँ नाइन माइनस एक्स, ये x की जगह भी लिख सकते हो आप नाइन माइनस वाई। ये जो फाइव था इसको हम यहाँ लेंगे, तो फोर्टी को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे, ये आ जाएगा two hundred, one fifty five plus x square. यहाँ पर आप फार्मूला खोलो इसका, ए माइनस बी का होल स्क्वायर लगा के, तो नाइन का स्क्वायर एटी वन हो गया, x square minus nine two ज़ा eighteen, x square x square two x square हो जाएगा। सबको एक ही तरफ इकट्ठा कर लो, minus eighty one x, sorry eighteen x, और जो नंबर्स है आपके पास पाँच और एक छः, आठ पाँच तेरह, टू थर्टी सिक्स, और ये टू हंड्रेड को इधर लाएंगे तो आ जाएगा two x square minus eighteen x plus में थर्टी सिक्स। टू कॉमन निकाल दो यहाँ से, तो आपके पास ये इक्वेशन आ गई। अब इसमें आप स्प्लिटिंग मिडिल टर्म कर लो, एक फैक्टर बनेगा सिक्स और एक बनेगा थ्री, तो x की वैल्यू सिक्स भी हो सकती है और x की वैल्यू थ्री भी हो सकती है। अब दोनों का सम यहाँ पर आ रहा था नाइन, तो अगर x की वैल्यू थ्री है तो y, x की वैल्यू सिक्स है तो y थ्री हो जाएगा, और x अगर थ्री लोगे तो y सिक्स हो जाएगा। यानी जो ऑब्जर्वेशन है एक थ्री है और एक सिक्स है, तो चाहे सिक्स थ्री बोल लो या थ्री सिक्स बोल लो, बात एक ही है। अगला क्वेश्चन करते हैं, तो उसमें भी आपको देखो यही सब कुछ दिया हुआ है, मीन दिया हुआ है, variance दे रखा है, और आपको पांच ऑब्जर्वेशंस में से मीन variance ये दे रखा है, तीन ऑब्जर्वेशन दे रखी है, बाकी की दो ऑब्जर्वेशंस आपको निकालनी है। बिल्कुल सेम तरीके से प्रोसीड करना, आंसर आपका डेफिनेटली आ जाएगा। ट्वेल्थ में कहता है the variance of twenty observation is five, observation से ट्वेंटी और जो variance आपको दे रखा है ये है five. If each observation is multiplied by two, find the new variance of the resulting observation. अब हर एक वैल्यू को, हर एक ऑब्जर्वेशन को अगर हम टू से मल्टीप्लाई कर दें तो जो नया variance आएगा वो क्या आएगा। तो हमने मान ली जो नया वो है, नई ऑब्जर्वेशन है वो है Y I, let new observations be Y I, ठीक है। जो नॉर्मली हमारी पुरानी होती है उसको हम एक्स आई लेते हैं। तो ये कह रहा है कि एक्स आई को अगर हम दो से मल्टीप्लाई कर दें तो वाई आई की आ जाएगा आपके पास, तो वाई आई की वैल्यू है two times of X I, या फिर आप यहाँ से कह सकते हो कि एक्स आई की वैल्यू है वाई आई बाई टू। अब variance का जो फार्मूला होता है उसके हिसाब से अगर हम चलें तो sigma X I square divided by N minus, अब यहाँ जो मीन लिखते हैं, मीन की जगह हम ऐसे लिख सकते हैं sigma X I by N का होल स्क्वायर, ठीक है, या फिर आप मीन का होल स्क्वायर ऐसे लिख दो। अब यहाँ पर आपके पास देखो सिग्मा एक्स आई स्क्वायर जो आ रहा है, एक्स आई की जगह अगर हम वैल्यू पुट कर दें, क्योंकि हमें वाई की टर्म्स में बताना है आंसर, तो ये हो जाएगा आपके पास और नया आपके पास मीन है, पुराना आपके पास variance दे रखा है फाइव, पुराना variance हम यूज़ करते हैं five, sigma X I square की वैल्यू निकालते हैं, एन आपको दे रखा है twenty minus sigma X I upon N, तो एक्स आई की जगह पुट कर दो वाई आई अपॉन में टू डिवाइडेड बाय एन, एन की जगह ट्वेंटी। अगर हम यहाँ पर भी एक्स आई की जगह वाई आई बाई टू कर दें सीधा, तो यहाँ पर एक्स आई की जगह हमने पुट कर दिया वाई आई बाई टू, फिर नई ऑब्जर्वेशन में कन्वर्ट किया, एन की जगह है twenty minus sigma X I, तो यहाँ आ जाएगा sigma Y I by two divided by twenty और इसका होल स्क्वायर। तो ये आ जाएगा सिग्मा वाई आई स्क्वायर, और ये टू एन एस टू को बाहर निकाल दो, ये आ जाएगा फोर अपॉन में twenty minus sigma Y I, ये जो टू है ये भी ब्रैकेट के, ये इस पूरे इसके बाहर निकलेगा तो फोर हो जाएगा। अभी मैं इसको टू ही रख रहा हूँ, इंटू ट्वेंटी और इसका स्क्वायर। तो variance निकालने के लिए आपको जो वैल्यू चाहिए वो चाहिए value sigma Y square upon में एन की। तो ये वाला जो फोर है इसको आप बाहर निकाल दो, यहाँ से ये फोर बाहर निकाल देंगे, ये बाहर आ जाएगा कॉमन। तो जब हम एक्स आई ऑब्जर्वेशन को वाई आई में कन्वर्ट कर रहे हैं तो ये आपका वाई आई में कन्वर्ट हो गया, ठीक है, ये आपका न्यू variance आ गया। तो न्यू variance कितना आ जाएगा, ये फोर आ जाएगा, और जो पुराना वाला variance है हमारा वो कितना है, फाइव है, तो फाइव को यहाँ से मल्टीप्लाई कर दो, फोर इक्वल्स टू में sigma Y I square by twenty minus sigma Y I by twenty का होल स्क्वायर। तो ये ट्वेंटी आ जाएगा और ये आपका न्यू variance आ जाएगा।
तो ट्वेल्थ का आंसर आ जाएगा आपका ट्वेंटी। अब क्वेश्चन नंबर थर्टीन और क्वेश्चन नंबर फोर्टीन ये दोनों सेम टाइप के हैं, बल्कि 14 के अंदर आपको दो पार्ट दे रखे हैं, 13 में आपको सिर्फ एक पार्ट दे रखा है। तो हम यहाँ पर 14 वाला कर लेते हैं जिसमें दोनों पार्ट है, दोनों तरह के क्वेश्चन इसमें है, तो उसी हिसाब से आप 13 करना। तो इसमें कहता है कि मीन और standard deviation of 20 observation, N तो आपको 20 दिया हुआ है, मीन दिया हुआ है 10 और standard deviation दिया हुआ है 2, तो variance बन गया यहाँ से 4। अब कह रहा है on rechecking it was found that an observation 8 was incorrect. जब हमने इसको दोबारा चेक किया डाटा को तो हमने देखा कि जो ऑब्जर्वेशन 8 लिखी हुई थी ना वो गलत लिखी हुई है। तो calculate the correct mean and the correct standard deviation in each of the following cases, तो उसे हमें करेक्ट करना पड़ेगा। अब करेक्ट करने के लिए हमारे पास दो ऑप्शन है, एक में हमने क्या की रॉन्ग आइटम को हमने ओमिट कर दिया, हटा दिया, और एक में हमने रॉन्ग आइटम को 12 से रिप्लेस कर दिया। तो यह दोनों केसेस हम करते हैं। तो आपको सबसे पहला काम तो इनमें ये करना होगा कि आपको इनकरेक्ट टोटल निकालना है। तो जो सिग्मा एक्स आई होता है ये एन इंटू में मीन के बराबर होता है, तो एन ट्वेंटी है, मीन टेन है, मतलब ये आ गया टू हंड्रेड। तो इनकरेक्ट टोटल आपके पास, इनकरेक्ट सिग्मा एक्स आई की जो वैल्यू है ये आ गया आपके पास टू हंड्रेड। अब variance का फार्मूला लिखो, variance का फार्मूला हो गया आपके पास sigma X I square by N minus mean का होल स्क्वायर। तो variance हमारे पास फोर है, सिग्मा एक्स आई स्क्वायर का टोटल हमें अभी निकालना है, एन ट्वेंटी है माइनस टेन का स्क्वायर, तो टेन का स्क्वायर हो जाएगा हंड्रेड, माइनस हंड्रेड आएगा, इसको उधर लाओगे ऐड कर दोगे उसके बाद वन जीरो फोर, और ट्वेंटी को यहाँ मल्टीप्लाई कर देना, तो सिग्मा एक्स आई स्क्वायर की वैल्यू आएगी आपके पास जीरो दो चौक आठ जीरो टू जीरो। तो ये आपके पास incorrect sigma X I square बन गया, कितना टू जीरो एट जीरो। ये डाटा अभी तक हमारा सारा इनकरेक्ट है, अब इसको हमें करेक्ट करना है। तो फर्स्ट पार्ट में कह रहा है कि रॉन्ग आइटम को ओमिट करना है, तो ओमिट करने का मतलब है हटाना है। तो आपका जो करेक्ट टोटल है वो क्या बनेगा, जो अभी हमारा टोटल था वो था 200 जो इनकरेक्ट था, इसमें से रॉन्ग वाले को हमने हटा दिया तो आ गया आपके पास 192। तो इसके हिसाब से एन रह जाएगा आपका 19, क्योंकि आपने एक आइटम हटा दिया। तो करेक्ट मीन कितना बनेगा, 192 को 19 से डिवाइड कर दोगे तो ये वैल्यू आपके पास बनेगी 10.11। तो ये तो आ गया आपके पास करेक्ट मीन। ठीक है, अब यहाँ पर आपको करेक्ट variance भी निकालना है, तो आप variance का फार्मूला तो ये रहेगा, लेकिन यहाँ पर करेक्ट वाला डाटा अपलोड करना है। यहाँ लिख देता हूँ मैं करेक्ट। तो सिग्मा एक्स आई स्क्वायर, तो पहले एक्स आई स्क्वायर तो निकाल लो correct, correct sigma X I square.
तो एक्स आई स्क्वायर हमारे पास था अभी दो, एक्स आई स्क्वायर कितना था 2080। अब यहाँ पर एक्स आई का स्क्वायर करना है, तो एक्स आई जो हमने 8 हटा रहे थे, हम 8 को इन हटा रहे थे, तो 8 का स्क्वायर को हटाना है। जब खाली एक्स आई था तो 8 को हटाया था, एक्स आई स्क्वायर होगा तो 8 के स्क्वायर को हटाना है। तो 2080 में से 64 माइनस कर देना, 10 में से 4 6, 7 में से 6 1 0, तो 2016। अब आप निकालो करेक्ट Variance। तो फार्मूला तो यही रहेगा, लेकिन करेक्ट वाला डाटा अपलोड करना है। तो सिग्मा एक्स आई स्क्वायर की जगह आएगा 2016 डिवाइडेड बाय 19 माइनस, अब यहाँ पर मीन आपको लिखना है, तो मीन हमारे पास ये है तो सही, लेकिन ये पूरा पूरा नहीं है, अप्रोक्सीमेट वैल्यू है। तो ऐसे में आप मीन ना लिखकर आप इसको लिखना, मतलब इस वैल्यू को ना लिख के इसको लिखना, 192 अपॉन में 19 और इसका स्क्वायर। अब इसको करो आप सिंप्लीफाई, तो 2016 अपॉन 19 माइनस 192 का स्क्वायर करेंगे तो 192 का स्क्वायर बनेगा हमारे पास 36864, ये हो जाएगा 361। इसका एलसीएम 361 आएगा और इसको सिंप्लीफाई करके हमारे पास जो वैल्यू आ रही है वो आ रही है 1440 अपॉन में 361। तो हमें निकालना है standard deviation. तो standard deviation के लिए इसका कर देंगे स्क्वायर रूट, इसको सॉल्व करेंगे तो सॉल्व करके आपके पास वैल्यू आ रही है 37.95, ऊपर वाले का स्क्वायर रूट, नीचे आपके पास 19 आएगा तो ये आ जाएगा 1.99। ठीक है, ये आ गया आपके पास करेक्ट standard deviation. अब इसका जो सेकंड वाला केस है अब उसको लेते हैं। सेकंड वाले में केस में क्या कह रहा है कि अब आपको रॉन्ग आइटम को रिप्लेस करना है, तो उसमें जो करेक्ट सिग्मा एक्स आई है वो क्या बनेगा, आपके पास जो इनकरेक्ट था वो था 200, रॉन्ग वाला 8 था वो हमने हटाया, उसकी जगह करेक्ट वाला डाल दिया। तो 12 माइनस एट फोर, फोर इसमें ऐड करोगे तो आ जाएगा 204। अब क्योंकि हमने एक वैल्यू को हटाकर दूसरी वैल्यू को डाल दिया है तो एन पर कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा, एन 20 ही रहेगा। तो करेक्ट मीन कितना बन जाएगा, 204 अपॉन में 20 यानी 102 अपॉन में 10 तो आ जाएगा 10.2।
अब ऐसे ही आप निकालो correct sigma X I square, same तरीका रहेगा। जो 2080 था, जो इनकरेक्ट एक्स आई स्क्वायर आया था हमारा, उसमें से इनकरेक्ट वाले को हमने माइनस किया और उसमें करेक्ट वाला ऐड कर दिया, ठीक है। इनकरेक्ट माइनस करके बना था 2016, इन दोनों को सॉल्व करके बना था 2016 और ये 144 है, तो छः चार दस, चार पाँच छः एक, तो ये बन जाएगा 2160। अब यहाँ पर आप करेक्ट Variance निकालो, तो sigma X I square divided by N minus, यहाँ पर आप इसको रख रखना चाहो रख सकते हो, क्योंकि यहाँ पर ये जो वैल्यू आई है आपकी, ये पूरी पूरी वैल्यू आई है, ठीक है। पर मैं इसको ना रख के मैं इसी को ही रख रहा हूँ। यहाँ से एक तो ये कैंसिल हो जाएगा, 2 से आप इसको काटोगे 108, फिर तो यहाँ पर ये हट गया फ्रैक्शन, तो यहाँ पर भी कोई फ़ायदा नहीं है, 10.2 ही रख लेंगे क्योंकि फ्रैक्शन तो यहाँ से हट ही गया। तो 10.2 का स्क्वायर, अब 10.2 का स्क्वायर कर लो तो 10.2 का स्क्वायर बन रहा है आपके पास 104.04। तो इसको माइनस करेंगे तो आपका पास आएगा 4.04। तो ये तो हो जाएगा करेक्ट Variance 108, 104, 96 बता रहा है तो यार। अच्छा, तो माइनस करेंगे यार, 10 में से 4 गए 6, 9 में से 0 गए 9, आ जाएगा 3.96। और इसका करेक्ट standard deviation निकालोगे तो 3.96 का कर दो स्क्वायर रूट, ये बनेगा आपका 1.99। तो इसी क्वेश्चन के साथ ही जो एक्सरसाइज है आपकी ये फिनिश करते हैं। आई होप आप इसको सारे क्वेश्चन अच्छे से कर पाओगे। जो क्वेश्चन मैंने स्किप करे वही मैंने आपको साथ साथ समझा दिया कि कैसे आपको अटेम्प्ट करने चाहिए। फिर भी कोई डाउट हो, कोई क्वेरी हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो। आज के इस वीडियो में इतना ही। Thanks to all of you.
Jungle.